नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम होगा कि आजकल फिल्मों का बजट आसमान छूने लगा है। ऐसे में आपके भी जहन में एक सवाल आता होगा कि इतने बजट की रिकवरी आखिर होगी कैसे। यहाँ सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फिल्म हिट हो या फ्लॉप, प्रोड्यूसर्स को कभी भी घाटा नहीं होता। हाँ, एटीज़, नाइन्टीज़ और अर्ली 2000 में होता था, क्योंकि उस समय रिकवरी के लिए इतने ऑप्शन नहीं थे, मगर आज की तारीख में हार्डली किसी प्रोड्यूसर को नुकसान होता है। दोस्तों, आज हम यही जानेंगे कि इसके पीछे की economy क्या है, क्यों स्टार्स को दो दो सौ, तीन तीन सौ करोड़ की फीस दी जा रही है और इतने हाई बजट की फिल्में बनाने का कल्चर कहां से आया। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। रिसेंटली आपने खबर सुनी होगी कि तमिल सुपरस्टार thalapathy vijay जो बहुत जल्द पॉलिटिक्स में अपनी एंट्री करने वाले हैं, वे अपनी लास्ट फिल्म के लिए 250 करोड़ की फीस चार्ज कर रहे हैं। ठीक इसी तरह थलाइवा rajinikanth, थला अजीत कुमार, सूर्या, allu arjun, महेश बाबू, रामचरण, जूनियर ntr, प्रभास और यश, ये वो स्टार हैं जो अपनी फिल्म में काम करने के लिए सौ सौ, दो दो सौ करोड़ की फीस चार्ज करते हैं। इसी के चलते इनकी नॉर्मल से नॉर्मल फिल्म का बजट भी 250 से 300 करोड़ पहुंचने लगा है। अपकमिंग फिल्मों की बात करें तो kalki 2898 ad बजट 600 करोड़, सूर्या की फिल्म कंगुवा बजट 350 करोड़, गेम चेंजर 250 करोड़, pushpa 2 500 करोड़ और जूनियर ntr की फिल्म देवरा को 200 करोड़ की लागत में बनाया जा रहा है। ठीक इसी तरह और भी बहुत सारी फिल्में हैं जिनका बजट 200 से 250 करोड़ के अराउंड होने वाला है। अब ये कौन लोग हैं जिन्हें 200-250 करोड़ की फीस देने में भी बिल्कुल आपत्ति नहीं है, जबकि अगर देखा जाए तो 16 करोड़ की लागत में कंतारा जैसी फिल्मों का अच्छा उदाहरण हमारे सामने है। दोस्तों, साउथ और बॉलीवुड में मेजर अंतर आज की तारीख में बस यही है कि बॉलीवुड की फिल्में हिट हैं या फ्लॉप, लोग आज भी इसका आकलन इसके बजट के बेसिस पर करते हैं। वहीं साउथ की फिल्मों का बजट वो लॉलीपॉप है जो ऑडियंस को अट्रैक्ट तो करता है, मगर फिल्म हिट है या फ्लॉप ये उसके थिएट्रिकल राइट्स कितने दामों में बिके हैं इस बात पर निर्भर करता है। अगर फिल्म अपने ब्रेक इवन को पार करती है तो हिट, अदरवाइज उस फिल्म को फ्लॉप की वर्डिक्ट दी जाती है। वैसे आपको बता दूं, इन फिल्मों का ब्रेक इवन पॉइंट भी बहुत ही नॉर्मल सा होता है, जिसे फिल्म अमूमन अपने 7 दिनों में कंप्लीट कर लेती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि thalapathy vijay की फिल्म वारिसु का एस्टिमेटेड बजट था 200 से 250 करोड़। फिल्म ने कमाए 300 करोड़ और इस फिल्म को सुपरहिट की वर्डिक्ट मिल गई। वल्टायर वीरैया, जिसे 140 करोड़ की लागत में बनाया गया, इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 235 करोड़ की कमाई करी और फिल्म को टैग मिला एक ब्लॉकबस्टर फिल्म का।
थुनिवु जिसे 200 करोड़ की लागत में बनाया गया, वो 250 करोड़ की कमाई के साथ एक सुपरहिट फिल्म का टैग ले लेती है। वहीं बॉलीवुड के केस में रूल अलग है। सपोज करिए किसी बॉलीवुड की फिल्म को 100 करोड़ की लागत में बनाया गया, इस फिल्म ने 150 करोड़ की ग्रॉस कमाई करी। यहाँ पर हम ग्रॉस कमाई पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं देंगे, हम बात करेंगे इसके नेट कलेक्शन की, जो कि मेरे ख्याल से 150 करोड़ की लागत में 100 करोड़ के अराउंड होगा और इस बेसिस पर हम इस फिल्म को एवरेज डिक्लेयर करते हैं। वैसे अगर मान लीजिए साउथ की फिल्में गलती से भी अपना ब्रेक इवन पार नहीं करती तो भी मेकर्स को बिल्कुल भी घाटा नहीं होता। इसकी वजह अभी मैं आपको आगे बताता हूँ। देखिए, आप कितनी भी बढ़िया फिल्म बना लो, अगर आपका हीरो कोई सेलेबल फेस नहीं है तो आप ये मान के चलिए आपके लिए रिस्क उतना ही हाई है। वहीं यदि आपके हीरो की एक मार्केट वैल्यू है तो आप कितनी भी रद्दी फिल्म बना लो, आपके प्रोड्यूसर्स को घाटा नहीं होगा। आज की तारीख में फिल्म का जितना बड़ा बजट मार्केट में उसकी इतनी ही हाइप। बड़ी फिल्मों में एडवर्टाइजमेंट हाई प्राइस पर होता है और ब्रांड प्लेसमेंट भी बहुत ही बड़े स्तर पर किए जाते हैं। शायद आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन आप ब्रांड्स के एडवर्टाइजमेंट बार-बार देख रहे हो। हीरो कौन से ब्रांड के कपड़े पहनता है, उसकी घड़ी कौन सी है, वो फ़ोन कौन सा यूज़ कर रहा है और इवन बाइक या कार जो फिल्म में यूज़ होती हैं वे किस कंपनी की हैं। दोस्तों, इन सभी चीज़ों को अपनी फिल्मों में इंटीग्रेट करने का एक प्राइस होता है। वहीं हीरो अगर ए लिस्ट एक्टर है तो रिकवरी के काफ़ी सारे ऑप्शन खुल जाते हैं, वो भी बड़े हाई प्राइस पर। टीवी वाले सैटेलाइट राइट के नॉर्मली 40 से 50 करोड़ दे देते हैं। थिएट्रिकल राइट्स की बात करें तो ये टेरिटरी वाइज अलग-अलग डिवाइड होते हैं और इन्हें काफ़ी हाई प्राइस पर बेचा जाता है। इसके बाद आते हैं ओवरसीज राइट। इसमें होता ये है कि बाहर के देशों में फिल्म को कौन डिस्ट्रीब्यूट करेगा। इसके अलावा आज की तारीख में जो सबसे बड़ा ऑप्शन निकल कर आया है वो है डिजिटल राइट्स। नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसी कई सारी कंपनियां आ चुकी हैं जिनके बीच नई फिल्मों के डिजिटल राइट्स खरीदने की होड़ लगी रहती है। साउथ के पास चार मेजर लैंग्वेजेस में अपनी फिल्मों के डिजिटल और डबिंग राइट्स बेचने का मौका होता है। कभी-कभी आपने ये भी देखा होगा कि किसी पर्टिकुलर फिल्म के तमिल और तेलुगु के राइट्स नेटफ्लिक्स के पास हैं तो उस फिल्म के Hindi dubbing rights Amazon Prime के पास हैं। ये ओटीटी राइट्स सौ सौ दो दो सौ करोड़ की लागत में बिकने लगे हैं। वहीं फिल्मों की म्यूजिक राइट्स को जियो सावन और स्पॉटिफाई जैसी कंपनियां एक्वायर करती हैं। यानी कि प्रोड्यूसर्स की जो भी लागत है वो फिल्म की रिलीज से पहले ही निकल आती है। बशर्ते आपकी फिल्म का हीरो बड़ा हो, फिल्म का बजट ज़्यादा हो, तो उसी हिसाब से आपको हर चीज़ के राइट्स में काफ़ी हाई प्राइस मिलते हैं। सपोज करिए अगर आप एक बहुत बड़ी फिल्म बनाते हो और अगर आपका हीरो छोटा है तो डेफिनेटली आपको इस तरह की डील कभी भी देखने को नहीं मिलेंगी जो कि thalapathy vijay, rajinikanth, allu arjun, महेश बाबू और रामचरण जैसे एक्टर्स की फिल्मों को मिलती है। ये बात जितने भी ये बड़े एक्टर्स हैं बहुत अच्छे से जानते हैं। उन्हें पता है कि उनके नाम पर प्रोड्यूसर बहुत ज़्यादा पैसा छापने वाला है, इसीलिए आज की तारीख में एक्टर डेढ़ सौ करोड़, दो सौ करोड़ और इवन ढाई सौ करोड़ की फीस चार्ज करने लगे हैं और मेकर्स खुशी खुशी उन्हें फीस देने को तैयार भी रहते हैं। वहीं बॉलीवुड के लिए ये सिचुएशन उतनी भी इजी नहीं है। मान लीजिए कोई तेलुगु फिल्म है, उसे अगर आप हिंदी में डब करोगे तो आपको एक लार्जर ऑडियंस मिलेगी। वहीं अगर आप अपनी फिल्म को तेलुगु में डब करते हो तो आपको इतनी भी ऑडियंस नहीं मिलेगी कि आपका खर्च निकल सके। इसके अलावा हिंदी प्रोड्यूसर्स को तमिल, कन्नड़ा और मलयालम जैसी लैंग्वेजेस में अलग से काम करना होगा। यानी कि आप अपनी फिल्म को एक दो बार नहीं बल्कि टोटल चार अलग अलग भाषाओं में डब करो और आपको उतनी ऑडियंस भी ठीक से नहीं मिलेगी। वहीं साउथ की फिल्मों के लिए ईजी यही है कि उनकी फिल्में तुरंत ही हिंदी में डब करने से रीजनल से एक पैन इंडिया फिल्म बन जाती है। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया कि बॉलीवुड की फिल्में अपने बजट के कंपेयर में कितनी ग्रॉस कमाई करी और उसमें इसका नेट कलेक्शन कितना है, इसके बिहाफ पर इस फिल्म को हिट या फ्लॉप की वर्डिक्ट दी जाती है। अगर स्टार्स को 200-300 करोड़ की फीस दी जाने लगी तो मोस्टली फिल्में बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप होंगी। यही वजह है कि बॉलीवुड के बड़े हीरोज अपने ही प्रोडक्शन हाउस में काम करते हैं या तो वो 100-150 करोड़ की मिनिमम फीस लेकर प्रॉफिट शेयरिंग करने में विश्वास रखते हैं। इसीलिए बॉलीवुड के जो बड़े हीरोज़ की फिल्में भी हैं वो भी 100 से 200 करोड़ की लागत में अमूमन तैयार हो जाती हैं। दोस्तों, बॉलीवुड में मेकर्स की कोशिश यही रहती है कि वे अपने बजट को कम से कम दिखाएं, वहीं साउथ में कल्चर है अपने बजट को फ्लेक्स करने का। यहाँ सौ बात की एक बात यही है कि फिल्म चाहे साउथ की हो या बॉलीवुड की, प्रोड्यूसर्स को कभी भी घाटा नहीं होता और ये एक अटल सत्य है। तो दोस्तों, ये रहा आज का हमारा स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो इसकी जानकारी भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल।